Hello everyone, welcome to LegalStix Law School. मैं हूं काशिफ खान और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट लीगल अपडेट। दोस्तों, Kerala Government ने file की है एक प्ली Supreme Court में और उन्होंने चैलेंज किया है आरिफ मोहम्मद खान के डिसीजन को, जो उन्होंने रिजर्व किया है बिल को for the assent of the President of India. इन्होंने कहा है कि इस एक्ट को हमारे गवर्नर के अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है इन बिल पर बहुत टाइम से ये तो खुद बैठे हुए थे और अब इन्होंने प्रेसिडेंट को भेज दिया और अब प्रेसिडेंट जो है इनके ऊपर बैठी हुई हैं, ये इन पर साइन नहीं कर रही हैं। तो ये जो एक्ट है प्रेसिडेंट का वो यहाँ से अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया जाए। ये Article 14 का वायलेशन है, Article 21 का वायलेशन है, Article 200 एंड 201 का वायलेशन है। ये सारी बातें इस प्ली में जो है वो एक writ petition के थ्रू जो file की गई थी उसमें Kerala की गवर्नमेंट ने कहा है। तो क्या है पूरा मामला, इसको आज हम समझेंगे इस पूरे वीडियो में। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें तो Kerala ने टोटल 8 बिल जो है लास्ट 2 ईयर में जो है गवर्नर को भेजे थे, जिसमें से एक बिल पे Supreme Court की वो भी जजमेंट के बाद, डिसीजन के बाद जो है उस पर गवर्नर ने साइन किया था। बाकी 7 बिल अगेन पेंडिंग में थे और यहाँ पे Supreme Court की एक तरह से हम कह लें फटकार के बाद जो है वो गवर्नर ने इन सातों बिलों को उठा के प्रेसिडेंट को भेज दिया। 7 बिल में से फिर प्रेसिडेंट ने 3 बिल को सहमति दे दी और 4 बिल अगेन पेंडिंग में हो गए, जिसके अगेंस्ट Kerala की गवर्नमेंट जो है Supreme Court के पास writ petition के थ्रू पहुंची है। 4 बिल कौन कौन से हैं? पहला है यूनिवर्सिटी लॉ अमेंडमेंट बिल 2021, दूसरा है Kerala cooperative society act bill, bill 2022, तीसरा है आपका यूनिवर्सिटी लॉ अमेंडमेंट बिल 2022 और चौथा है आपका यूनिवर्सिटी लॉ अमेंडमेंट बिल 2022। तो ये अलग-अलग नंबर के भी बिल हैं सारे। बेसिकली अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी एजुकेशन से रिलेटेड बिल हैं, उनमें जो चेंजेस हैं उसके रिगार्ड में ये सारे बिल हैं। Kerala Government का कहना है कि ये बिल किसी भी तरीके से कोई भी ऐसे सेंटर के लॉ को जो है अफेक्ट नहीं करते हैं। इस बिल में कोई भी ऐसा लॉ नहीं है जो कि हम बनाते हैं तो वो सेंटर के जो एग्जिस्टिंग एक्ट है उनसे वॉयलेट करता है, ना ही किसी हाई कोर्ट्स के किसी भी पावर को कम करता है। किसी तरीके का कोई ऐसा लॉ नहीं है, कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं करता है जो चीज़ों को जिस ग्राउंड पे जो है गवर्नर को इसको प्रेसिडेंट को एसेंट के लिए भेजना चाहिए था। पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे पार्टी किस किस को बनाया गया है, तो पार्टी यहाँ पे सेक्रेटरी ऑफ द प्रेसिडेंट को यहाँ पे बनाया गया है, Kerala के गवर्नर को बनाया गया है और additional chief secretary of the governor जो है उनको यहाँ पे बेसिकली रिस्पॉन्डेंट या हम पार्टी कह लें बनाया गया है। बिल में जो पूरा मुद्दा है वो सिंपल सी बात है, एजुकेशन के रिगार्ड में डेवलपमेंट को लेकर है। Kerala Government का ये बात यहाँ पे कहना है। लेकिन गवर्नर ने क्यों उसको जो है प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए भेज दिया और क्यों प्रेसिडेंट इतने टाइम से, अगर बात करें तो कम से कम इनका कहना है कि 7 महीने से लेकर 24 महीने तक ये बिल जो है पेंडिंग था गवर्नर के बाद, और उनके बाद उन्होंने प्रेसिडेंट को भेज दिया और प्रेसिडेंट के पास ये पेंडिंग है। तो क्यों इतने टाइम से ये बिल वहाँ पे पेंडिंग है, क्यों इस पर अपनी सहमति नहीं दी जा रही, इसका रीज़न भी नहीं दिया जा रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा जो है Kerala Government ने Supreme Court में उठाया है। आगे बात करें तो प्ली में क्या-क्या बातें कही गई हैं, तो इसमें कहा गया है कि जो गवर्नर का कंडक्ट है कि बिल को बहुत टाइम से, मतलब कि 7 से लेके 24 महीने तक का, कुछ कुछ बिल ऐसे हैं जिनको 24 महीने तक पेंडिंग में उन्होंने रखा है, या जब हम कह लें इंडेफिनिट पीरियड्स के लिए उन्होंने रखा है, ये जो है एक तरह से गलत है, ठीक है। और उसके बाद जो है इन्होंने प्रेसिडेंट को भेज दिया consideration के लिए विदाउट एनी रीजनेबल रीज़न, है ना, बिना किसी रीज़न को दिए हुए। दूसरा, जब प्रेसिडेंट के पास से बिल गया तो अब प्रेसिडेंट जो है एड एंड एडवाइस जो है लेगा यूनियन से, ठीक है, मतलब जो गवर्नमेंट है हमारी उनसे अपनी जो है वो एड एंड एडवाइस लेगा। और उसके बाद उन्होंने जो प्रेसिडेंट ने इस बिल को विथहोल्ड कर दिया लेने के बाद, ये जो है दोनों तरफ से अगर हम देखें तो ये दोनों तरफ से एक तरफ से आर्बिट्री और वायलेटिव है Article 14, 200 एंड 201 का। क्यों? क्योंकि आपको कोई बिल जो है अगर स्टेट गवर्नमेंट दे रही है तो आप स्टेट का बेनिफिट देखोगे, वहाँ पे अगर आप कैबिनेट से, वहाँ पे अगर आप यूनियन से, Union of India के मतलब जो गवर्नमेंट है आपकी, अगर आप उससे पूछोगे तो जब भी ऐसा फेडरल स्ट्रक्चर है हमारे पास, है ना, स्टेट में अलग गवर्नमेंट होती है, सेंटर में अलग गवर्नमेंट होती है कभी-कभी, तो अगर ऐसा सिचुएशन होगा तो स्टेट के लॉ को तो कभी भी सेंटर की गवर्नमेंट अप्रूव नहीं करेगी क्योंकि उनका नुकसान होगा उससे। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इशू क्रिएट्स करती हैं। तो यहाँ पर जो है आगे अगर हम देखें तो इस पिटीशन में और बातें क्या कहेगी कि ये जो पूरा का पूरा एक्शन है ये डिफीट करता है right of people of the state of Kerala को under Article 21 of the Constitution of India by denying them the benefit of the welfare legislation enacted by the state assembly. State assembly ने एक अच्छा लॉ बनाया जिसका बेनिफिट जो है वो उन वहाँ के लोगों को मिलना चाहिए था, लेकिन अब लॉ कब तैयार होगा, जब उसके ऊपर जो है प्रेसिडेंट की या गवर्नर की एसेंट हो जाएगी। अब ये लोग इस पर एसेंट ही नहीं दे रहे हैं, तो यहाँ पर इनके जो right of life and liberty है उसका वायलेशन हो रहा है, इसलिए Article 21 का भी वायलेशन है। writ petition जो file हुई है एलडीएफ Government के द्वारा, जो Kerala की गवर्नमेंट है अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट, उन्होंने प्रे किया है कि ये एक तरह से डायरेक्ट करे the act by the governor in reserving seven bill for the consideration of president as illegal and lacking in bona fide, मतलब उनका जो एक्ट है उसको इलीगल कहा जाए, इन्होंने ये कहा है। साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ और देखने को मिली कि Kerala की तरह बहुत सारे स्टेट जैसे कि state of Punjab, state of Tamil Nadu, state of Telangana ने भी सेम जो है कंसर्न जो है वो supreme court के पास रेस किया। तो यहाँ पे एक चीज़ देखने को मिली कि जो टशल है यहाँ पे स्टेट का और सेंटर का, उसके बीच में बहुत सारे लॉज जो इनेक्ट होने चाहिए थे जिससे लोगों का बेनिफिट होना चाहिए था, उन लॉ पे होल्ड लगा दी गई है। अब ये जो होल्ड लगाया गया है इसी को President of India के पास चैलेंज किया गया है। इन सब चीज़ों में एक चीज़ आपको यहाँ पे समझना बहुत ज़रूरी है कि गवर्नर क्या-क्या कर सकता है जब उसके पास एक बिल आता है तो, तो उसके पास चार राइट है, या तो उस बिल पे वो एसेंट दे दे, या उस बिल को वो विथहोल्ड कर ले, या हम कह लीजिए जिस पे अपना वीटो पावर यूज़ कर ले, या उस बिल को वापस से रिटर्न कर दे हाउस को कि उसको थोड़ा सा फिर से कंसिडर किया जाए, इसमें अमेंडमेंट किया जाए, और या तो फिर उस बिल को वो प्रेसिडेंट के पास भेज दे। सेम वही बात है कि प्रेसिडेंट के पास क्या पावर है, तो सेक्शन Article 201 में जो है प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो उसको एसेंट दे दे या फिर वापस से गवर्नर के पास भेज दे और कहे कि इसको लेजिस्लेटिव असेंबली जो स्टेट के उनके पास भेजा जाए और कुछ इसमें से करेक्शन किया जाए। तीसरा है कि वो जो है इस बिल को विथहोल्ड कर ले, ठीक है। तो ये प्रेसिडेंट के पास पावर है। गवर्नर में एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी कि अगर करेक्शन के बाद जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो वापस से बिल को भेजती है तो गवर्नर को वहाँ पे एसेंट अपनी देनी पड़ेगी। ऐसा कोई रूल प्रेसिडेंट के पास नहीं है और दोनों के पास जो विथ होल्डिंग की पावर है इसका कोई टाइम लिमिट नहीं बताया गया है। लेकिन ये चीज़ यहाँ पे देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कभी भी कोई लॉ अगर बनता है तो वो लॉ तभी एक्ट में तब्दील होगा जब उस पर प्रेसिडेंट या गवर्नर की एसेंट होगी। जैसे कि यूसीसी बना तो यूसीसी को जो है गवर्नर हमारे प्रेसिडेंट के पास भेजा गया और प्रेसिडेंट ने उस पर अपनी सहमति दे दी जो कि उत्तराखंड का था। तो यहाँ पर भी वही बात आ रही है कि आप दूसरे स्टेट को जहाँ पे आपकी सरकार है, जहाँ पे आपकी खुद की सरकार है, वहाँ के बिल को तो आप तुरंत एसेंट दे दे रहे हो, लेकिन आप हमारी जो दूसरी अलग सरकार है उसके बिलों को एसेंट क्यों नहीं दे रहे हो? तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा इशू है। अभी देखना है मामला कि Supreme Court में क्या होता है, Supreme Court क्या इस पर कहती है। आपके लिए एक छोटी सी अपडेट है कि जुडिशरी का रामबाण कोर्स legalstix लेकर आया है। अगर इस कोर्स को आप अवेल करना चाहते हैं तो इसकी पूरी डिटेल हमारे वेबसाइट पे कोर्स सेक्शन में अवेलेबल है। कोर्स का प्राइस है 21,999 और अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पे 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है। कोर्स में 20 से भी ज़्यादा स्टेट के local laws, minor laws, major laws, सारी चीज़ों को अच्छे से डिटेल में एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा आपको पढ़ाया जाएगा और यहाँ पर सारे सब्जेक्ट के कंप्लीट नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो अगर आप इस कोर्स को परचेज़ करना चाहते हैं जो जल्दी परचेज़ करिए, ऑफर जो है लिमिटेड समय के लिए अवेलेबल है। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो पाने के लिए हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.